जी मित्रों नमस्कार, Lakshya GS Cracker में सारे मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। बूस्टर की कड़ी में आज हम एक और नया टॉपिक लेकर के आए हैं और ये टॉपिक भी आपके लिए, आपके परीक्षाओं के लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना इसके पहले के जो है टॉपिक्स थे। तो आज हम लोग क्या करेंगे कि आज जितने भी yuddhabhyas हो चुके हैं भारत के सहयोग से पूरे विश्व के देशों के साथ में, आज हम लोग उनकी चर्चा करेंगे और मैप बेस देखेंगे कि किस तरीके से आप इन yuddhabhyas को देखते हैं और ये सारे के सारे yuddhabhyas, चाहे वो थल सैन्य अभ्यास हो, चाहे जल सेना वाला अभ्यास हो, चाहे वो नौसेना का अभ्यास हो, आज हम लोग ये सारे अभ्यासों को देखेंगे और एक नजर में, मतलब मैप से याद करने का प्रयास करेंगे। तो देखिए, भारत के भी अंदर में कई अभ्यास हो चुके हैं, जैसे आपने इसके पहले देखा भी होगा कि जैसे विषाणु सैन्य अभ्यास है, पर्वत प्रहार है, सागर कवच है, गगन शक्ति है और मिलन है, वो भारत के अंदर हुए हैं। तो उनकी हम एक अलग बार चर्चा करेंगे, लेकिन अभी हम लोग पूरे विश्व की चर्चा करेंगे कि विश्व में भारत का अन्य किस देश के साथ में किस नाम से सैन्य अभ्यास किया गया है। तो आइए हम लोग देखते हैं एक एक करके। इसमें सबसे पहला है कि ये देखो किर्गिस्तान है, ठीक है ना, और किर्गिस्तान के साथ अगर हम बात करते हैं तो खंजर नामक अभ्यास चलाया गया है। तो खंजर किर्गिस्तान, और इसका जो प्रैक्टिस हुई है, मतलब ये जो अभ्यास हुआ है, क्योंकि भारत इसमें केंद्र पे है, तो भारत के साथ अगर हमने किर्गिस्तान से किया है तो किर्गिस्तान की सेना भारत के हिमाचल प्रदेश में आई है और हिमाचल प्रदेश में ये अभ्यास हुआ है। तो मतलब इस तरीके से समझिएगा कि भारत का किर्गिस्तान के साथ में खंजर अभ्यास हुआ है, खंजर के नाम से हुआ है। तो इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। अगला जो अभ्यास है उसकी हम बात करेंगे तो अगला अभ्यास है जिसे आप कहते हैं एक्सरसाइज साइक्लोन। एक्सरसाइज साइक्लोन का जो अभ्यास है वो मिस्र में किया गया है और ये भारत का सहयोग लिया है और भारत ने मिस्र में मिस्र में ही जाकर के अपनी सेना को भेजा है। तो जो है एक्सरसाइज साइक्लोन, साइक्लोन से नाम से आएगा तो मिस्र आप पहुंच जाएंगे कि भारत का मिस्र के साथ सैन्य अभ्यास है। उसके बाद में जापान में दो तीन सैन्य अभ्यास हुए हैं, जिसमें कि दो यहां पर लिए, सहयोग काइजिन, ये जापान में और जापान के साथ में हुआ है, लेकिन चेन्नई के तट पर हुआ है। मतलब कि यहां पर आप समझिएगा कि यहां पर जापान की सेना यहां आई है और सहयोग काइजिन, काइजिन नामक जो सैन्य अभ्यास है ये यहां हुआ है, ये जल सेना का है। उसके बाद में धर्म गार्जियन, ये भी जापान के साथ में भारत का सहयोग से हुआ है और ये थल सेना अभ्यास है और ये राजस्थान में हुआ है। तो जापान की सेना राजस्थान में आकर के भारत की सेना के साथ सहयोग करके ये अभ्यास हुआ है। तो सहयोग काइजिन और धर्म गार्जियन, है ना, सहयोग काइजिन और धर्म गार्जियन याद रखिएगा। ये क्वेश्चन भी शायद पूछा गया पिछली बार और फिर एक किसी एग्जाम में इस बार भी पूछा जा सकता है। उस, उसके बाद हम लोग आएंगे अयोध्या अभ्यास। अब अयोध्या अभ्यास का नाम ही देखिए कितना अजीब नाम है, अयोध्या ना। तो ये थाईलैंड के साथ में हुआ है, भारत का थाईलैंड के साथ में जो सहयोग हुआ है, आ, मतलब अभ्यास हुआ है, वो हिंद महासागर में हुआ। मतलब कि इस वाले एरिया में ये पूरा का पूरा हिंद महासागर है। तो थाईलैंड और भारत की संयुक्त सेना ये अयोध्या अभ्यास किया है, कहां पर? हिंद महासागर में। तो हिंद महासागर जगह याद रखिएगा और किसके साथ में हुआ है नाम याद रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगले उसमें आते हैं। अगला है डेजर्ट डेजर्ट नाइट। अब डेजर्ट नाइट के लिए तीन जो है देश थे भारत, फ्रांस और यूएई। इन तीनों देशों ने मिलकर के अरब सागर में, ये वाला का पूरा का पूरा क्या है, अरब सागर है। यहाँ पर डेजर्ट नाइट है ना, अब देखिएगा कितना खतरनाक है डेजर्ट नाइट, फ्रांस, भारत और यूएई तीन सेनाओं का सहयोग। अब जाहिर सी बात है अगर अरब सागर में होगा तो बताने की जरूरत तो है नहीं कि ये जल सेना का अभ्यास है कि थल सेना का अभ्यास है कि वायु सेना का अभ्यास है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये जल सेना का ही अभ्यास था। उसके बाद में अगला नंबर आता है, अगला नंबर आता है डेजर्ट साइक्लोन। अब देखिएगा यहाँ पर डेजर्ट साइक्लोन और डेजर्ट नाइट, ठीक है ना, डेजर्ट नाइट किसके साथ में, फ्रांस के सहयोग से है। लेकिन अगर डेजर्ट साइक्लोन की बात करते हैं तो यह डेजर्ट साइक्लोन सिर्फ यूएई के साथ में किया गया है, भारत का भारत और यूएई का है और ये राजस्थान में किया गया। मतलब ये अभ्यास जो हुआ है डेजर्ट साइक्लोन, ये राजस्थान में। अब नाम सिर्फ याद रखना है और किस देश के साथ में हुआ है भारत का और किस स्थान पर हुआ है, तो ये तीन चीजें यहां पर आपको शो की जा रही हैं। इसके बाद आता है अगला नाम मिलन अभ्यास। मिलन अभ्यास कहाँ है, तो ये यहाँ पर जो है ये पूरा का पूरा तट किस नाम से जाना जाता है, विशाखापत्तनम तट से नाम से जाना जाता है। तो मिलन अभ्यास बहुराष्ट्रीय नौसेना है, मतलब कई राष्ट्रों की, कई देशों की सेना मिल करके यहाँ पर मिलन, अब जैसे ना मिलन नाम है तो मिलन बहुत लोगों का मिलन हुआ, बहुत सेनाओं का मिलन हुआ, तो बहुत सारी सेनाओं के मिलन के साथ विशाखापत्तनम के तट पर यह अभ्यास हुआ है। उसके बाद अगला नाम जो आता है वो आता है शांति प्रयास का। और शांति प्रयास किस किस देश द्वारा किया गया, तो नेपाल द्वारा दिया गया है। और नेपाल के काठमांडू में ही मतलब ये प्रयास किया गया है और वहीं पर यह अभ्यास हुआ है किसके सहयोग से, भारत और नेपाल दोनों की संयुक्त सेनाओं ने, ठीक है ना। उसके बाद बात करते हैं सी जो है डिफेंडर्स, सी डिफेंडर्स तट तटरक्षक अमेरिका की सेना के साथ में हुआ है और ये पोर्ट ब्लेयर में हुआ है। आपको पता है पोर्ट ब्लेयर यहां पर है। तो अमेरिका की सेना सी डिफेंडर, सी डिफेंडर नाम से जो अभ्यास हुआ है भारत का, ये अमेरिका की सेना यहां पर आई है और यहां पर यह अभ्यास हुआ है। तो जरा देखिएगा, सी डिफेंडर नाम है अमेरिका के साथ में, भारत का अमेरिका के साथ में है, लेकिन ये अभ्यास कहां हुआ है, तो पोर्ट ब्लेयर, आपको पता ही है कि अभी इस राजधानी का नाम चेंज कर दिया गया है, यहीं पर हुआ है अंडमान निकोबार द्वीप समूह के जो है द्वीप के पास में। तो सी डिफेंडर आपको याद रखना है। उसके बाद में अगला नाम आता है, अगला नाम आता है समुद्र लक्ष्मण। समुद्र लक्ष्मण के लिए मलेशिया का देखो देश है, ये मलेशिया है, तो भारत का मलेशिया के साथ में जो अभ्यास हुआ है वो समुद्र लक्ष्मण के नाम से हुआ है, ठीक ना। और ये नौसेना का है और ये भी विशाखापत्तनम के तट पर हुआ है, मतलब इसी तट पर ये यहाँ की सेना आई है और इसने अभ्यास किया है। यहाँ पर मिलन अभ्यास और समुद्र लक्ष्मण, ये दोनों जो अभ्यास हैं ये जो है विशाखापत्तनम के तट पर हुआ है। अगला नाम आता है सदा तनसीक, एक नाम है सदा तनसीक, जरा याद रखिएगा ये सदा तनसीक। अब समझिएगा कि ये हुआ बीकानेर में है, लेकिन किसके, भारत ने किसका, किसके साथ, किस, किनकी सेनाओं के साथ किया, तो सऊदी अरब के साथ किया है। तो भारत ने सऊदी अरब की सेना के साथ में राजस्थान में ये अभ्यास किया है बीकानेर के पास में, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है सदा तनसीक, सदा तनसीक, दो बार बोलिएगा याद हो जाएगा। उसके बाद हम लोग चलेंगे अगले अभ्यास में चलेंगे। जो अगला अभ्यास हुआ है वो हुआ है डस्ट लीक कई बार पूछा गया है। डस्ट लीक उज्बेकिस्तान में, ये उज्बेकिस्तान है, हमने आपको बताया था ट्रिक है, ये मध्य एशिया के देश हैं, का उ तू, है ना, का से कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान। तो ये उज्बेकिस्तान जो बीच वाला है, ये उज्बेकिस्तान के साथ डस्ट लीक हुआ है, ये अभ्यास है, और ये जो है उज्बेकिस्तान में हुआ है, उज्बेकिस्तान का उज्बेकिस्तान, भारत की सेना उज्बेकिस्तान गई थी। तो डस्ट लीक कहां पर, उज्बेकिस्तान में, तो ये आपको याद रखना है डस्ट लीक, ठीक है ना। अगला है टाइगर ट्रायम्स अभ्यास, ठीक है ना, टाइगर ट्रायम्स अभ्यास ये अमेरिका के सहयोग से अमेरिका में जो है भारतीय पूर्वी सीमा तट पर हुआ है। तो ये वाला तट है, है ना, यही विशाखापत्तनम का तट ही है। तो ये जो टाइगर टाइगर ट्रैम्प्स अभ्यास ये यहां पर हुआ है अमेरिका के सहयोग से। अब कहां हुआ है इसको अगर थोड़ा सा आप जो है थोड़ा सा हटाएंगे तो टाइगर ट्रम्प्स अमेरिका के साथ में, डी सी डिफेंडर अमेरिका के साथ में, डस्ट लीक उज्बेकिस्तान के साथ में, मिलन अभ्यास बहुत देशों के साथ में, शांति प्रयास नेपाल के साथ में, समुद्र लक्ष्मण जो है मलेशिया के साथ में, सदा तनसीक सऊदी अरब के साथ में। बूस्टर है, तो बूस्टर में बहुत शॉर्ट में आपको बताने का प्रयास किया गया है। यहां है तर्कस आतंकरोधी, ये अभ्यास है अमेरिका का, कोलकाता में हुआ है। तो ध्यान रखना है अमेरिका जो है, अगर हम जो है तर्कस अवरोध आतंकरोधी अभ्यास की बात करते हैं तो भारत ने अमेरिका का सहयोग लिया है और कोलकाता के पास में पश्चिम बंगाल में इसको शुरू किया गया है, ठीक ना। ये अभ्यास कहाँ हुआ है तो कोलकाता में हुआ है, तर्कस आतंकरोधी, ठीक ना, युद्धाभ्यास। उसके बाद अगला आता है दोस्ती श्रीलंका के साथ में, श्रीलंका और मालदीव, है ना, श्रीलंका और मालदीव, ये यहां पर पड़ता है मालदीव, ठीक है ना। तो श्रीलंका मालदीव के दोनों के मिलन के साथ में भारत की सेना यहां रही है। अभ्यास हुआ है मालदीव में, ठीक है ना। अब किस सेना का होगा तो अब जाहिर सी बात है अगर यहां हो रहा है तो ये जल सेना का है, ठीक है ना। दोस्ती, दोस्ती किसके साथ हो रही है, मालदीव के साथ, थोड़े संबंध खराब हो गए थे। शक्ति अभ्यास मिस्र के साथ, सॉरी फ्रांस के साथ में शक्ति अभ्यास किया गया है, शक्ति अभ्यास, और ये फ्रांस के साथ में तो है, लेकिन फ्रांस की सेना चल करके कहां आई है तो ये मेघालय में आई है। मेघालय की जो पहाड़ियां हैं वहां पर इन्होंने जो है एयरफोर्स का या वायुसेना का ये अभ्यास हुआ है, ठीक है। चलते हैं तो शक्ति अभ्यास हो गया। उसके बाद अगला नाम आता है रेड फ्लैग अभ्यास का, इसमें भी कई देशों ने भाग लिया है और ये यूएसए में ही हुआ है, रेड फ्लैग अमेरिका के साथ में। तो भारत का सहयोग या भारत के साथ कई और राष्ट्र इसमें समाहित हैं या शामिल हैं, ठीक है ना, इस अभ्यास में। उसके बाद आता है जिमेक्स, तो जिमेक्स आपको नाम से ही पता है, जिमेक्स जापान का है, है ना, भारत और जापान के बीच में जिमेक्स हुआ है। उसके बाद में होपेक्स है, होपेक्स है ना, होपेक्स को मिस्र के साथ में जोड़ा गया है कि भारत और मिस्र के साथ होपेक्स अभ्यास हुआ है। उसके बाद अगला आता है मैत्री, थाईलैंड के साथ में हुआ, भारत और थाईलैंड के बीच मैत्री अभ्यास या मैत्री युद्ध अभ्यास हुआ है। और अगला आता है नोमैडिक एलिफेंट। नोमैडिक एलिफेंट आपको पता है जो है मंगोलिया के साथ में हुआ है, और मंगोलिया के साथ में तो हुआ लेकिन हुआ कहाँ है, तो हुआ ये भी मेघालय में। जिस तरीके से आपका एक मेघालय में शक्ति अभ्यास हुआ है, उसी तरह से नोमैडिक मंगोलिया वाला भी, ये मंगोलिया देश है, भारत और मंगोलिया के बीच में हुआ है, लेकिन कहाँ हुआ है तो आपको बताना है कि ये मेघालय में हुआ है। इस तरीके से आपने सारे युद्धाभ्यास देखे, बस भारत का किस देश के साथ में कौन सा युद्धाभ्यास नाम आपको जरूर याद हो जाएगा। और एक सिर्फ और सिर्फ देश के अंदर कौन कौन से युद्धाभ्यास हुए हैं, जैसे गगन है, मिलन है, सागर है, पर्वत प्रहार है, विषाणु युद्धाभ्यास है, हम लोग इनको फिर से चर्चा कर लेंगे किसी और वीडियो में। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।